Given below are two statements. Statement one, viscosity of gases is greater than that of liquid. ये तो गलत बोल रहे हैं भाई साहब, कैसे ग्रेटर हो जाएगा? लिक्विड के दो मॉलिक्यूल के बीच ज़्यादा अट्रैक्शन होता है, गैसेस के दो मॉलिक्यूल के बीच कम अट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो ये विस्कस फोर्स जो है वो दो मॉलिक्यूल कितना एक दूसरे से जुदा होते समय फोर्स लगाता है वही तो है। जैसे ये टॉप लेयर का मॉलिक्यूल है वन टू थ्री ऐसे, और उसके नीचे है ए बी सी, तो ये जब ऊपर वाला लेयर जाएगा, थ्री जब आगे जाएगा तो सी उसको जाने नहीं देगा, तो ये दो मॉलिक्यूल के बीच लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स ही तो विस्कस फोर्स होता है। तो लिक्विड के मॉलिक्यूल के बीच ज़्यादा फोर्स लगता है ना, और ये बोल रहा है कि गैसेज में ग्रेटर होगा, तो ये तो गलत हो गया स्टेटमेंट। तो स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है। Statement two, surface tension of liquid decreases due to presence of insoluble impurity, बिल्कुल सही बात है। तभी तो हम जब पानी जमा होता है जहाँ पे मच्छर बैठ जाते हैं, मच्छर जहाँ पे पनपते हैं, वहाँ केरोसिन डालते हैं। केरोसिन या कोई भी ऑयल जो रहता है वो क्या होता है, insoluble होता है पानी में। तो वो ऑयल डालने से या केरोसिन डालने से पानी के दो मॉलिक्यूल के बीच लगने वाला फोर्स वीक हो जाएगा, क्योंकि पहले ये दोनों मॉलिक्यूल पास पास थे, अब इन दोनों के बीच एक विलेन आ गया, कबाब में हड्डी आ गया, देखिए ये बीच में आ गया insoluble वाला। तो ये जो ब्लू कलर वाला दोनों था, इन दोनों के बीच का फोर्स वीक हो जाएगा, राइट। तभी तो मच्छर डूब जाता है, surface tension डिक्रीज करता है तभी, यानी insoluble impurity मिलाने से surface tension डिक्रीज हो जाता है लिक्विड का। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है और स्टेटमेंट टू करेक्ट है। तो स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट देखिए ये लिखा है और स्टेटमेंट टू करेक्ट इसमें है, तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया इसका।